नमस्कार दोस्तों, मैं वैभव राज आपका स्वागत करता हूं Takshshila Tutorials के ऑनलाइन चैनल पे। दोस्तों, हम लोग बात कर रहे थे क्लास ट्वेल्थ के Physics के चैप्टर नंबर टेन के बारे में, जिसका नाम है तरंग प्रकाशिकी। इसमें दोस्तों हम लोग Lecture 10.2 तक कंप्लीट कर चुके थे। आज हम लोग बात करेंगे अपने नेक्स्ट Lecture, Lecture 10.3 के बारे में। तो दोस्तों, हमारे आज के सेशन का जो पहला टॉपिक है वो है हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर अपवर्तन की व्याख्या। ठीक है, हाइगेंस ने जो द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत दिया था उसके जो मेन पॉइंट्स थे वो हम लोग लास्ट वाले सेशन में कंप्लीट कर चुके थे। ठीक है, अब हमको क्या करना है, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत का यूज करना है और उसी के आधार पे हमको क्या करना है दोस्तों, अपवर्तन की व्याख्या करनी है। ठीक है, मतलब अपवर्तन के नियमों को सिद्ध करना है। अपवर्तन के भी, परावर्तन की तरह अपवर्तन के भी दो नियम थे, कौन कौन से, कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभी अंतरापृष्ठ पर अभिलंब, ये तीनों क्या होते हैं दोस्तों, एक ही तल में होते हैं। ये तो पहला वाला नियम हो गया। अपवर्तन का जो दूसरा नियम है वो स्नेल का नियम होता है, जो कि ये बताता है कि पहले माध्यम में आपतन कोण की ज्या यानी साइन तथा दूसरे माध्यम में अपवर्तन कोण की ज्या यानी कि साइन are का जो अनुपात होता है वो क्या होता है, वो एक नियत होता है जिसे दूसरे माध्यम का पहले माध्यम के सापेक्ष अपवर्तनांक कहते हैं। ठीक है, तो मुझे ये दूसरा नियम जो कि स्नेल का नियम है ये भी प्रूफ करना है। चलिए दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, तो देखिए यहाँ पे मैंने डायग्राम बनाया हुआ है। सबसे पहले आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे देखिए एक अंतरापृष्ठ है, एक मैंने बाउंड्री लाइन खींची हुई है, इसे हम लोग अंतरापृष्ठ बोल रहे हैं। ठीक है, ये हमारा अंतरापृष्ठ है, यानी इंग्लिश में आप इसे इंटरफेस बोल सकते हैं। ठीक है, ये अंतरापृष्ठ हो गया। ठीक है, अंतरापृष्ठ दोस्तों करता क्या है, अंतरापृष्ठ जो है वो दो भिन्न भिन्न माध्यमों को पृथक करता है। दो अलग अलग माध्यमों को पृथक करने वाला जो एक काल्पनिक पृष्ठ होता है या वास्तविक पृष्ठ जो होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं अंतरापृष्ठ। ठीक है, तो <clears throat> क्या है यहां पे आपको दिख रहा होगा एक अंतरापृष्ठ है ए बी डैश। ठीक है, इस अंतरापृष्ठ के ऊपर कौन सा माध्यम है, माध्यम वन जो कि विरल है, उसका निरपेक्ष अपवर्तनांक एन वन है और उस माध्यम में प्रकाश का वेग we one है। ठीक है, और अंतरापृष्ठ के ठीक नीचे माध्यम टू यानी कि दूसरा माध्यम है जो कि पहले की तुलना में सघन है और उसका निरपेक्ष अपवर्तनांक एन टू है और दूसरे माध्यम में प्रकाश का वेग कितना है, we to है। ठीक है, चलिए अभी क्या करना है, हमने माना है कि आपतित समतल तरंगाग्र जो ए बी है, इसको एक नाम दे दिया, आपतित समतल तरंगाग्र ए बी जो है वो माध्यम वन यानी विरल माध्यम से प्रवेश कर रहा है, विरल माध्यम से गिरेगा और अंतरापृष्ठ पर आएगा। जब वो अंतरापृष्ठ पर गिरेगा तो यहाँ पे आपको देख, आप देख रहे होंगे कि ये तरंगाग्र जो है वो थोड़ा तिरछा आपतित हो रहा है, तिरछा आपतित हो रहा है, इस कारण ये आपतित समतल तरंगाग्र जो है वो अभिलंब के साथ आई आपतन कोण बना रहा है, ठीक है। यहां पे आपको दिख रहा होगा आई आपतन कोण बना रहा है। अच्छा भाई, इतनी बात समझ में आ गई, ओके। अब तिरछा आपतित होने के कारण आपतित तरंगाग्र, आपतित समतल तरंगाग्र ए बी का सिरा ए जो है वो पृष्ठ यानी अंतरापृष्ठ को पहले स्पर्श करता है, ठीक है, और जो दूसरा सिरा है बी वो अंतरापृष्ठ को कुछ समय के पश्चात किसी बिंदु बी डैश पर स्पर्श करता है, ठीक है। <clears throat> लेकिन दोस्तों अब यहां एक चीज समझिएगा भाई, प्रकाश जो है यहां पे तिरछा आपतित हुआ है, ये तरंगाग्र हमारा तिरछा आपतित हुआ है। ये तरंगाग्र जब तिरछा आपतित होगा तो इस कारण इसके जो सिरा ए था वो पृष्ठ को पहले टच कर गया और जो सिरा बी है वो पृष्ठ को कुछ समय के बाद टच करेगा। लेकिन दोस्तों क्या जब, आ, क्या जब तक तरंगाग्र का सिरा बी जो है वो बी डैश पर पहुंचेगा, क्या उतनी देर तक प्रकाश यहां पे ए डैश पर रुका रहेगा? नहीं, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। होगा क्या, अब हाइगेंस की द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत कहता है कि जैसे ही ये जैसे ही ये तरंगाग्र तिरछा आपतित हुआ, इस तरंगाग्र का शीर्ष ए जो है वो अंतरापृष्ठ को टच किया, तो अंतरापृष्ठ का ये बिंदु क्या, क्या बन जाएगा, आपतन बिंदु बन जाएगा। इस पे हमने एक अभिलंब खींच दिया और अब इसी आपतन बिंदु पे जो तरंगाग्र गिरा है, इसी आपतन बिंदु पर तो तरंगाग्र गिरा है, तो ये आपतन बिंदु क्या करेगा, एक नए प्रकाश स्रोत की भांति व्यवहार करेगा और ये अपनी खुद की द्वितीयक तरंगिकाओं को सर्जित करेगा। और अगर ये एक बिंदु के जैसा है तो किसी बिंदु प्रकाश स्रोत के कारण उत्पन्न तरंगाग्र कैसे होते हैं दोस्तों, गोली तरंगाग्र होते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चाप टाइप का बनाया हुआ है, आर्क बनी हुई है, ठीक है। ये चाप जो है वो उसी गोलीय तरंगाग्र का एक छोटा सा टुकड़ा है, ठीक है। तो जितनी देर में तरंगाग्र ए बी का सिरा बी जो है वो बी डैश पर पहुंचेगा, उतने ही समय में तरंगाग्र का सिरा जो ए है वो दूसरे माध्यम में थोड़ी दूरी तय करके किसी बिंदु ए डैश पर पहुंच जाएगा। और जैसे ही बी बी डैश पर आ जाएगा वैसे ही क्या किया है मैंने, अब यहां से दोनों साथ साथ चलना शुरू करेंगे। तो मैंने बिंदु बी से, सॉरी बिंदु बी डैश से क्या किया है, सामने वाले तरंगाग्र के सामने वाले भुजा पर हमने क्या किया है, एक लंब खींच लिया है, ठीक। इससे ये चीज पता चल गई कि जितनी देर में आपतित समतल तरंगाग्र का शीर्ष बी बी डैश पर पहुंचता है, ठीक उतने ही समय में आपतित तरंगाग्र का सिरा ए या शीर्ष ए जो है वो दूसरे माध्यम में कुछ दूरी तय करके ए डैश पर पहुंच जाता है। इसका मतलब दूरी बी B dash is equal to A A dash, ठीक है, ये चीज समझने वाली है, तो इस चीज को समझेंगे। और इससे भी पहले मैंने दोस्तों आपको एक चीज बताई थी, आप एक छोटा सा बेसिक फॉर्मूला है जो हमने दसवीं चैप्टर, सॉरी नाइन्थ चैप्टर में पढ़ा हुआ है। कहते हैं अगर मान लीजिए कि एन वन किसी माध्यम का, एन जो है, पहले यहां बताता हूं, एन जो है वो किसी माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक है। दोस्तों जब हम लोग किसी माध्यम के अपवर्तनांक को वायु या निर्वात के सापेक्ष मापते हैं तो हम लोग उसे उस माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक कहते हैं, ठीक है। और निरपेक्ष अपवर्तनांक का सूत्र क्या होता है, किसी माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक बराबर होता है निर्वात में या वायु में प्रकाश की चाल बटे माध्यम में, है ना, बटे माध्यम में, उस माध्यम में प्रकाश की चाल। तो किसी माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक n बराबर निर्वात या वायु में प्रकाश की चाल बटे उस माध्यम में प्रकाश की चाल, ठीक है, c बटे v। तो n बराबर c बटे v होता है, तो n1 बराबर कितना हो जाएगा, c अपॉन we one, ये पहले माध्यम के लिए हो गया, ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन। इसी प्रकार, ठीक है, दूसरे माध्यम के लिए लिखेंगे तो दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक n2 is equal to C upon V two, ये दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक हो गया। चलिए भाई, तो इक्वेशन वन, इक्वेशन टू हो गई। अब हम लोग क्या करेंगे, आगे बढ़ते हैं, ठीक। अच्छा, अभी हमने कहा कि जितने, जितने समय में आपतित तरंगाग्र का सिरा बी बी डैश पर पहुंचता है, उतने ही समय में तरंगाग्र का सिरा ए दूसरे माध्यम में ए डैश दूरी तय करके किसी बिंदु ए डैश पर पहुंच जाता है। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि ये वाली दूरी जो है तरंगाग्र का, तरंगाग्र के सिरे बी द्वारा पहले माध्यम में तय की गई दूरी जो है बी बी डैश, ये बराबर हो जाएगी दोस्तों, कितने, किसके बराबर हो जाएगी, इसके बराबर हो जाएगी, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे एक चीज देखिए ध्यान रखने वाली है, मैंने आपको बताया था कि पहले माध्यम में वेग कितना है v1, दूसरे माध्यम में वेग कितना है v2, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज समझिएगा, आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा कि दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणे समय, ठीक है, ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, ठीक है, दूरी बराबर चाल गुणे समय। दोस्तों हमको इतना पता है कि पहले माध्यम में जितने स, जितने समय में बी बी डैश पर पहुंच रहा है उतने ही समय में ए ए डैश पर पहुंच रहा है, दोनों ने बराबर समय लिया। लेकिन दोस्तों यहां माध्यम अलग अलग है, ध्यान रखिएगा। ये जो है वो पहले माध्यम की बात कर रहा है, पहले माध्यम में प्रकाश का वेग v1 है, लेकिन दूसरे माध्यम में प्रकाश का वेग v2 है, तो v1 v2 का फर्क आ गया, ठीक है। वेग में परि-, वेग में चेंजेस है, इसलिए क्या होगा, ये दूरियां बराबर नहीं होगी ए ए डैश, यानी कि ये दूरी कैसे निकालेंगे, मान लीजिए, मान लीजिए कि तिरछा आपतित होने के कारण शीर्ष ए ने अंतरापृष्ठ को टच किया, उसके ठीक स्मॉल टी समय के बाद बी ने बी डैश को टच किया, तो यानी कि समय कितना मिल रहा है, टी समय मिल रहा है। स्मॉल टी समय में बी बी डैश पर पहुंच रहा है, तो स्मॉल टी समय में ए जितनी भी दूरी तय करेगा वो हमें निकालनी है, ठीक है। तो हमें समय पता है दोस्तों, समय कितना लिया है, टी समय, और दूसरे माध्यम में प्रकाश का वेग कितना है, v2 है, तो प्रकाश का वेग v2 और प्रकाश कितने समय के लिए गति किया, टी समय के लिए, क्योंकि टी समय में बी बी डैश पर पहुंच गया और उतने ही समय में ये ए डैश पर पहुंचा, यानी कि ए से ए डैश तक पहुंचने में प्रकाश ने कितना समय लिया, टी समय लिया। प्रकाश की चाल दूसरे माध्यम में we to है तो we to को टी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको ये दूरी मिल जाएगी ए ए डैश, ठीक है, ये दूरी मिल जाएगी। तो यानी ए ए डैश कितना हो गया, we to T हो गया। अच्छा, बात समझ में आई, इक्वेशन नंबर थ्री हो गई भाई, है। चलिए अब क्या करेंगे, अब हम लोग सेम प्रोसीजर इसके लिए लगाएंगे, ठीक है, इसको मिटा रहा हूं मैं अभी। चलिए अब देखिए, जब टी समय में बी बी डैश पर पहुंचता है तो हमको क्या निकालना है, अगर आपको ये दूरी निकालनी है, टी समय में चली गई दूरी कैसे मिलेगी, इसी फॉर्मूले से मिलेगी। बस आपको करना क्या है, अब बात हो रही है चाल की, तो चाल मतलब प्रकाश की चाल, कौन से माध्यम में, पहले माध्यम में, प्रकाश की पहले माध्यम में चाल v1, और कितना समय ले रहा है प्रकाश बी से बी डैश तक आने में, टी समय ले रहा है, तो ये दूरी कितनी हो जाएगी, B B dash is equal to V one T, ठीक है। तो यहां से एक दूसरी समीकरण बन जाएगी B B dash is equal to V one T, ठीक है। चलिए ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर फोर। अब दोस्तों ध्यान रखिएगा कि हमें प्रूफ क्या करना है, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा कि प्रूफ क्या करना है, हमें स्नेल्स लॉ प्रूफ करना है, क्योंकि वो चीजें जो हम लोग बताते हैं कि आपतित तरंगाग्र, अपवर्तित, सॉरी, आपतित तरंगाग्र और अपवर्तित तरंगाग्र, यहाँ अपवर्तित होगा, ठीक है, आपतित और अपवर्तित तरंगाग्र और अभिलंब तीनों एक ही तल में है, ये तो इजी है, ये तो डायग्राम से वैसे भी दिख रहा है। मेन चीज जो है वो स्नेल लॉ प्रूफ करना है, ठीक है, तो उसको ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों आपको दिख रहा होगा यहाँ पे दो ट्रायंगल है, पहला ट्रायंगल है ए बी बी डैश, ठीक है, तो हम लेंगे triangle A B B dash में, ठीक है, इसमें आप लगाइए दोस्तों, आपको यहाँ पे एंगल दिख रहा है आर। अगर आपको ये समझने में कष्ट हो रहा हो कि ये कैसे आर हो गया तो समझिएगा, ये आपतित तरंगाग्र है। हमने क्या किया है, शीर्ष ए से सामने वाली भुजा पर एक लंब खींचा है, लंब खींचा है दोस्तों, तो ये पूरा 90 होगा और ये वाला एंगल भी 90 होगा, ठीक। अब समझिएगा ये पूरा 90 है, ठीक है, ये पूरा 90 है, उसमें से ये आई है तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 90 माइनस आई, ठीक। अच्छा, जब ये वाला एंगल 90 माइनस आई हो गया है तो ये पूरा, ये तो अभिलंब है, क्यों दोस्तों, ये तो अभिलंब है ना, ये तो अभिलंब है, और ये पूरा 90 होगा, ये पूरा है 90 और ये है 90 माइनस आई, 90 माइनस आई, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आई हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आई लिख दे रहा हूं। इसी प्रकार दोस्तों यहां देखिएगा, बी, बी डैश से सामने वाली भुजा पर लंब खींचा गया है, वो बिंदु ए डैश है, ठीक है, तो लंब खींचा है तो ये पूरा 90 होगा। अब समझिएगा ये पूरा 90 है, इसमें से ये अकेले आर है तो ये कितना हो जाएगा 90 माइनस are, ये वाला एंगल हो जाएगा 90 माइनस are. अब जब ये 90 माइनस are हो गया है तो ये क्या है, ये तो अभिलंब खींचा था ना मैंने डॉटेड लाइन से, अभिलंब जो होता है वो हमेशा पृष्ठ के लंबवत होता है, यानी कि ये पूरा 90 होगा। अब ये पूरा 90 है, इसमें से ये हो गया 90 माइनस are, तो ये आर हो जाएगा, ठीक है। तो बात समझ में आ गई। अब हम लोग लगाएंगे यहाँ पे पहले अपर ट्रायंगल ले लिया, इसमें लगाया साइन आई, क्योंकि स्नेल्स लॉ प्रूफ करने के लिए साइन आई साइन आर जैसे टर्म्स होने चाहिए, इसलिए इस ट्रायंगल में साइन आर लगा दे रहे हैं, देखते क्या आता है। ठीक है, साइन इज इक्वल टू कितना होता है, साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण। ठीक है, लंब बटे कर्ण, कोण के सामने वाली भुजा लंब जो कि है बी बी डैश, ठीक है, अपॉन में कर्ण। कर्ण क्या है दोस्तों, कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, या 90 का जो एंगल बनता है उसके सामने वाली भुजा होती है ए बी डैश। ठीक है, ये हो गई ए बी डैश। ठीक, अच्छा अब इसको हमने बोल दिया क्वेश्चन नंबर फाइव। ठीक है, अब हम लोग करेंगे क्या, दूसरा ट्रायंगल लेंगे, कौन सा, लोअर ट्रायंगल ले लीजिए, triangle A B dash A dash, इसमें लगाइए आप क्या, साइन आर लगाइए, ये हो गया साइन आर. ठीक है, sine R is equal to क्या हो जाएगा दोस्तों, आ, साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण होता है, सामने वाली भुजा लंब होगी, यानी ये हो गया ए ए डैश, ये लंब हो गया, और कर्ण क्या है दोस्तों, ए बी डैश। ठीक है, अच्छा ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब हम करेंगे क्या, इक्वेशन फाइव और सिक्स को डिवाइड कर दीजिए। ठीक है, equation five divided by equation six. ठीक है, आप इक्वेशन फाइव और सिक्स को डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ गया sine I divided by sine R is equal to, ठीक है, चलिए दोस्तों अब हम लोग करेंगे क्या, इसको यहां पे पुट करेंगे। साइन आई की वैल्यू कितनी है, बी बी डैश अपॉन में ए बी डैश। आई बात समझ में, ठीक है। अभी देखिए साइन आर, साइन आर कितना हो गया, ए ए डैश अपॉन में बी बी डैश। अब क्या करेंगे दोस्तों, ए बी डैश है ये, है ना, ये sine R is equal to A A dash upon में ए बी डैश है। ठीक, अच्छा अब ये जो अपॉन के अपॉन में फ्रैक्शन के अपॉन में भी फ्रैक्शन नहीं है, इसको सॉल्व कर लेंगे, रिवर्स हो जाएगा। ठीक है, कितना आएगा, साइन आई अपॉन में sine R is equal to कितना हो गया दोस्तों, ये हो गया बी बी डैश अपॉन में ए ए डैश इंटू ये हो गया आ, एक मिनट, अपॉन में ए बी डैश, ये बचेगा ना, अपॉन में ए बी डैश। ठीक है, और यहां हो गया ए बी डैश अपॉन में ए ए डैश। ठीक है, अच्छा अब ए बी डैश से ए बी डैश कैंसिल हो जाएगा। ठीक, क्या बचा, यहां पे बचेगा sine I is equal to B B dash upon में ए ए डैश। ठीक है, अभी आपको दिख रहा होगा दोस्तों बी बी डैश की वैल्यू और ए ए डैश की वैल्यू हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, यहां पे रख दीजिए, कितना हो जाएगा साइन आई अपॉन में sine R is equal to यहां पे हो गया बी बी डैश कितना है दोस्तों वी वन टी अपॉन में ए ए डैश कितना है वी टू टी। ठीक है, टी से टी दोस्तों कैंसिल हो गया। ठीक है, और जो निकल कर आएगा वो क्या होगा, वो हो जाएगा साइन आई अपॉन में sine R is equal to कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा V one upon V two. ठीक है, ये तो इक्वेशन अभी आधी है, ठीक है। अभी इसमें n वाले टर्म्स को भी इंट्रोड्यूस करना है, ठीक है। उसके लिए क्या करेंगे, थोड़ा सा यहाँ रफ करते हैं। चलिए दोस्तों, समीकरण नंबर सात में क्या था, sine i upon sine r is equal to V one upon V two, ठीक है। इतनी चीज समझ में आ गई। अच्छा, अभी देखिए हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा एडजस्टमेंट करेंगे। जैसे, जैसे कि हम इसे लिखेंगे साइन आई अपॉन में साइन आर, ठीक है, इज इक्वल टू, हमने क्या किया दोस्तों, यहां पे लिख दिया सी अपॉन वी वन और इसको लिख दिया सी अपॉन वी टू, ठीक है। ऐसा करने से क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये सी अपॉन वी टू हो जाएगा, ये सी अपॉन वी वन, ठीक है। देखिए ऐसा करने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप जब इसे सॉल्व करेंगे तो सी अपॉन वी टू नीचे आ जाएगा, ये बन जाएगा सी अपॉन वी टू, ठीक है, और ये रिवर्स हो जाएगा, वी वन ऊपर चला जाएगा और सी नीचे आ जाएगा, सी से सी कैंसिल हो जाएगा और V one upon V two वही लौट कर आ जाएगा जो हमारे पास पहले था, ठीक है। अच्छा, तो आपके मन में एक प्रश्न उठ रहा होगा, जब ये चीज वही है जो ऊपर लिखी है तो हमने ऐसा किया क्यों? दोस्तों यहाँ पे टर्म बनाने हैं, ठीक है, हमें N1 बनाना है, N2 बनाना है, क्योंकि स्नेल्स लॉ में N1 और N2 के टर्म्स भी आते हैं जो कि यहाँ पे दिख नहीं रहे, तो इसलिए हमने क्या किया, V1 और V2 को एडजस्ट किया, C अपॉन we to बना दिया ऊपर और C अपॉन we one बना दिया नीचे। अब दोस्तों आप देख रहे होंगे इक्वेशन नंबर वन और टू में हम लोग ये बात बोल चुके हैं कि ये क्या बन जाता है, आपको दिख रहा होगा, यही लिख देता हूं मैं, C upon V one, C upon V two क्या होता है दोस्तों, एन टू बनता है, और सी अपॉन वी वन क्या होता है, एन वन बनता है। इक्वेशन नंबर आठ, ठीक है। अब क्या करना है, इक्वेशन नंबर सात और आठ को कंपेयर कर दीजिए, ठीक है। सात व आठ की तुलना करने पर करिए भाई, देखिए तुलना करेंगे कितना आएगा, ये हो जाएगा साइन आई अपॉन में sine r is equal to कितना हो जाएगा, ये निकला है V one upon V two, ठीक है, इज इक्वल टू, और sine i upon sine r तो N two upon N one के बराबर भी है, तो ये हो जाएगा N two upon N one, बस, ठीक है। ये पूरा क्या बन गया, इक्वेशन नंबर नाइन हो गई, और यही तो स्नेल्स लॉ है, ठीक है। तो दोस्तों डायग्राम से ये क्लियर है कि आपतित समतल तरंगाग्र, वर्तित समतल तरंगाग्र और अंतरापृष्ठ पर अभिलंब, ये तीनों क्या है, एक ही तल में स्थित है, बोर्ड के तल में तीनों स्थित है, ठीक। और दूसरा नियम जो स्नेल्स लॉ होता है वो समीकरण नंबर नाइन से प्रूफ हो रहा है। तो दोस्तों इसी प्रकार से, इसी तरीके से हम हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर अपवर्तन की व्याख्या कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और जैसे हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत पर अपवर्तन की व्याख्या करी है, वैसे ही हमने लास्ट वाले सेशन में परावर्तन की व्याख्या की थी, वो जैसे वो इंपॉर्टेंट था वैसे ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहां देखिए मैंने स्टार बनाए हुए हैं, इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसी टॉपिक के साथ ये सेशन समाप्त होता है। इस सेशन से जुड़े नोट्स प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाके क्लिक कीजिए। ओके दोस्तों, आज के सेशन में इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट सेशन में। धन्यवाद।